हेलो दोस्तों, Saroj academy चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ केवल बिस्किट से अपन एकदम ऐसी नई मिठाई बनाएंगे कि मुंह में जाते ही ये पिघल जाएगी। आप यकीन ही नहीं करेंगे कि ये बिस्किट से बनी है। ना मावे की जरूरत है, ना दूध की, किसी की भी जरूरत नहीं है। बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर 3-4 बिस्किट लिए हैं। पारले जी वाला आता है ना, आप वो ले लीजिएगा, और अगर ये ना हो तो कोई सी भी कंपनी का ले सकते हो। मैं यहाँ पर आपको एडवाइस नहीं करूंगी। और 3-4 मैंने यहाँ पर पारले जी के बिस्किट ले लिए हैं। नीचे से गैस ऑन करके यहाँ पर मैं 3-4 चम्मच ऐड कर रही हूँ घी की, और घी को मेल्ट होने देंगे। और घी बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है, बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। 3-4 चम्मच मैं यहाँ पर ऐड कर चुकी हूँ। और जो अपन ने पारले जी बिस्किट लिए हैं वो इसमें ऐड करेंगे और हल्का सा इन्हें फ्राई करेंगे इस घी में ही। और जैसे ही ये हल्के से फ्राई होंगे इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालने से दो फायदे हैं, एक तो अपन को ग्राइंड नहीं करना पड़ा फ्राई की हुई बिस्किटों को, और सेकंड कि ये इसी में मेल्ट हो जाएंगे, तो ये दोबारा बर्तन लेने की ये झंझट खत्म हो गई है। इसमें ना आटे की जरूरत, ना बेसन की, किसी की भी जरूरत नहीं है इसमें। थोड़ा सा पका लेने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ये शक्कर। आप चाहो तो चाशनी बनाकर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर डायरेक्ट ही शक्कर ऐड कर रही हूँ। और इसे मिक्स करेंगे इसमें और मेल्ट होने देंगे। शक्कर मिक्स हो जाने के बाद इसमें काजू बादाम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे और ड्राई फ्रूट्स मिलाकर अब नीचे से गैस बंद कर देंगे। और एक barfi सेट करने का अपन लेंगे। मेरे पास ट्रे नहीं है, ये एक डिब्बा सा है जिसमें अच्छे से barfi सेट हो जाए, ऐसे 4 फुट वाली। आप किसी भी शेप के बना सकते हो, ये जरूरी नहीं है। जैसा मैंने यहाँ पर बर्तन लिया है वैसा ही लो। और यहाँ पर मैंने इसके लगा दिया है घी। ये सारा इसमें ऐड करेंगे। जो अपन ने मिश्रण तैयार किया है barfi के लिए वो सारा का सारा इसमें डाल देंगे। तरीके से फैला देने के बाद काजू बादाम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। और इसे सेट करवाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अपन क्या करेंगे, अब एक प्लेट लेंगे, इसे ऐसे उल्टा करेंगे। ना घंटों इंतजार करने की जरूरत पड़ी और ना ही और कुछ। और ऐसे कट कर लेंगे इसकी पीसेस। ये बन गई है अपनी टेस्टी सी barfi. थोड़ी सी मैंने इसकी सिकाई ज़्यादा कर दी है तो थोड़ा आपको डार्क कलर लग रहा होगा, लेकिन यकीन कीजिए टेस्ट में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा।